Welcome to student Saathi. आज हम लोग डिस्कस करेंगे UGC NET paper 1 का सिलेबस। जैसा कि आप जानते हो कि UGC NET में दो पेपर होता है, पेपर 1, पेपर 2। पेपर 1 सबके लिए कंपलसरी होता है, पेपर 2 आपका वो होता है जिसमें आपने अपना मास्टर्स कंप्लीट किया है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, मैथ्स आपका हो गया, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, EVS, ये सारे पेपर्स आपके होते हैं। तो यहाँ हम लोग पेपर 1 का सिलेबस देखेंगे। पेपर 1 में टोटल 10 यूनिट्स होते हैं, तो हम लोग एक एक करके देखेंगे। पेपर 1 में यूनिट 1 जो है आपका, इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड होता है। टीचिंग एप्टीट्यूड से आपके हर एक सेक्शन में इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड में आपका कॉन्सेप्ट, ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे मेनली पढ़ना होता है कि एक टीचर कैसे पढ़ाता है बच्चों को। हम लोग इस टॉपिक में ये पढ़ते हैं कि एक टीचर का कैसा बिहेवियर होना चाहिए बच्चों के लिए। फिर बच्चे अगर क्लास में मतलब नहीं पढ़ रहे हैं या फिर वो बहुत हल्ला कर रहे हैं तो एक टीचर कैसे कंट्रोल करे। तो ये सारे जो टॉपिक है एक टीचर के लिए, वो आपको टीचिंग एप्टीट्यूड में सेक्शन में आपको पढ़ना रहता है। और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो काफ़ी लॉजिकल होते हैं, जिनको आप एनालाइज करके भी सॉल्व कर सकते हो। तो कुछ कुछ यहाँ पर ये भी मॉक है आपका, स्वयं हो गया, स्वयं प्रभा हो गया, ये सारे जो ये ऐप है, जो स्कीम है, ये आपको ऑनलाइन टीचिंग के बारे में बताता है। यूनिट 2 देखेंगे हम लोग। यूनिट 2 आपका रिसर्च टॉपिक, रिसर्च एप्टीट्यूड से। ये टॉपिक थोड़ा टफ है क्योंकि ये आपका नया है। टीचिंग एप्टीट्यूड इस तरह के हमने पहले भी पढ़ रखे हैं, लेकिन रिसर्च क्या है ये थोड़ा नया होता है। यहाँ हम लोग इसको इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि जब UGC NET का एग्ज़ाम देते हैं तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको रिसर्च भी करना होता है। तो जो रिसर्च करते हैं तो उनके लिए रिसर्च टॉपिक पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और पेपर 2 में आपका रिसर्च एप्टीट्यूड एक आपका यूनिट है जो आपका पेपर 1 और पेपर 2 दोनों को ही लगभग ये कवर करता है। तो ये एक ऐसा यूनिट है जब आप इसको अच्छे से पढ़ लोगे तो आपका पेपर 2 का एक सेक्शन और पेपर 1 का एक सेक्शन दोनों ही कंप्लीट हो जाएगा। तो रिसर्च एप्टीट्यूड आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे एग्जाम में लगभग आपके 5 से 7 क्वेश्चन आते हैं। UGC NET paper 1 में क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारे जो सब्जेक्ट्स हैं वो सबके लिए पेपर 1 कॉमन है, ठीक है। तो ये टॉपिक आपके सब्जेक्ट में आपके हो गए। आप जिस भी सब्जेक्ट से हो, आप अब देखना, आप चाहे लाइब्रेरी से हो, EVS से हो, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, पॉलिटी, लॉ, ये जो भी सब्जेक्ट है ये सारे में आपके रिसर्च एप्टीट्यूड आपको पढ़ना होगा, ठीक है। तो रिसर्च एप्टीट्यूड में लोग क्या पढ़ते हैं, इसका मीनिंग पढ़ते हैं, इसके टाइप्स पढ़ते हैं, कैरेक्टरिस्टिक पढ़ते हैं, पॉजिटिविज्म पढ़ते हैं, ठीक है। मेथड क्या होता है रिसर्च का, ये स्टेप क्या होते हैं, रिसर्च के स्टेप्स क्या क्या होते हैं, ठीक है। थेसिस होता है, आर्टिकल्स होते हैं, एप्लीकेशन यहाँ पढ़ना होता है और रिसर्च एथिक्स भी पढ़ना होता है। एथिक्स तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसर्च जब भी हम करते हैं तो हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हमारा जो रिसर्च हो वो कंस्ट्रक्टिव हो।
ठीक है, पेपर यूनिट 3, यहाँ हम लोग कॉम्प्रिहेंशन देखते हैं। कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन इजी होता है, अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो ये सेक्शन ईजिली आप सॉल्व कर लोगे। यहाँ से आपको लगभग 5 क्वेश्चंस होते हैं और वो सारे ऐसे, ये एक ऐसा एरिया जहाँ पे आप पूरा करेक्ट कर सकते हो, नंबर उठा सकते हो। कम्युनिकेशन चैप्टर यूनिट 4 में आपको कम्युनिकेशन पढ़ना है। यहाँ क्या होता है कि हम लोग पढ़ते हैं कम्युनिकेशन, इसका वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पढ़ते हैं। जैसे क्लासरूम में कम्युनिकेशन जब किया जा रहा है तो कैसा होना चाहिए जिससे कि हम बच्चों से इंटरेक्ट कर सके, एक पॉजिटिव काम हो सके वहाँ पर। ठीक है, तो वहाँ पे जो अगर कुछ बैरियर आ रहा है स्टूडेंट और टीचर के बीच में तो उसको कैसे रिमूव करें, तो हम इस टॉपिक में ये पढ़ते हैं। ठीक है, मास मीडिया, सोसाइटी, इन सब का रोल पढ़ते हैं हम लोग। यूनिट 5 आपका मेथड मैथ्स हो गया और एप्टीट्यूड गया। मैथ्स भी आपका इजी है, अगर आप मैथ्स आपने थोड़ा भी अगर 10th तक अच्छे से पढ़ा होगा तो ये सेक्शन आप इजीली सॉल्व कर लोगे। इसके लिए आपको कुछ नहीं, आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, मैथ्स, ये आपका क्या होता है कि डेली अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो कम से कम 5 क्वेश्चन भी, तो ये एरिया से आप ईजिली सॉल्व कर लोगे। लॉजिकल रीजनिंग भी आपका काफ़ी इजी होता है, इसमें वर्बल नॉन वर्बल क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, इसमें इवेल्युएटिंग, ये एनालॉग जो भी वेन डायग्राम से भी रहते हैं, तो इसमें का ये भी आपका काफ़ी इजी है, तो आप इसको भी सॉल्व कर लोगे। डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, DI, ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये यहाँ पर जब आप DI पढ़ते हो तो ये एक तो ये बहुत ईजी सेक्शन है, एक बार आपको अगर समझ में आ गया तो डेफिनेटली आपका पांचों क्वेश्चन आराम से सही होगा। ठीक है, यहाँ से भी 5 क्वेश्चन आपके मिनिमम 5 आपके होंगे। UGC NET जो है आपका पेपर 1 में, वहाँ पे 10 जो यूनिट होते हैं, एग्जाम क्या करता है एग्जाम में उसमें हर एक सेक्शन पे क्वेश्चन आपको देता है। ठीक है, आप ऐसा नहीं कर सकते कि एक एरिया को आप छोड़ के जा रहे हो, अगर आप ऐसा कर रहे हो तो आप अपना मार्क्स जो है वो लूज़ कर रहे हो। तो यहाँ का एक एक यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग ICT देखेंगे। ICT भी आपका काफ़ी एक मेजर रोल प्ले करता है। यहाँ पे क्या कि यहाँ हमने इंटरनेट के बारे में पढ़ाएगा, ईमेल, ऑडियो, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बारे में पढ़ाएगा, फिर ICT, governance, ये सबका जो रोल क्या है ये यहाँ पे हमें पढ़ना होता है यूनिट 8 में। ठीक है, यूनिट 9 आपका क्या, people development and environment. Environment से रिलेटेड जैसे COP26, COP27 का मीटिंग कहाँ हुआ था, उसका थीम क्या है, इन्वायरमेंटल डे कब सेलिब्रेट होता है, उनका थीम क्या है, मतलब इस बार कहाँ हो रहा है, इस तरह के जो क्वेश्चन हैं यहाँ पूछे जाएंगे आपके। ठीक है, पॉल्यूशन क्या होता है, पॉल्यूशन का आपको इम्पैक्ट क्या है, ह्यूमन हेल्थ पे क्या है, ठीक है, ये आपके क्वेश्चन होंगे। बायोमास क्या है आपका, ये पूछा जा सकता है कि न्यूक्लियर, फॉरेस्ट, नेचुरल हजार्ड्स क्या है। ठीक है, ये इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है, इससे हमेशा आप देखोगे कि 1 से 2 क्वेश्चन आपका हमेशा इससे रहता है।
ठीक है, तो आप ये एक्शन प्लान देख सकते हो क्लाइमेट का, फिर बायोडाइवर्सिटी देख सकते हो, फिर क्योटो प्रोटोकॉल, जो भी प्रोटोकॉल एग्रीमेंट जो भी हो रहे हैं वहाँ से ये क्वेश्चन आराम से होता है। लगभग अगर देखा जाए तो ये आपका करंट अफेयर का हो जाता है। अगर आप थोड़ा भी करंट देख रहे हो और जो भी समिट या फिर एग्रीमेंट्स हो रहे हैं तो आप उसको भी आप हाईलाइट करके रख सकते हो, लिख के रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस आते हैं। बहुत ज़्यादा डेप्थ नहीं होता, लेकिन अगर आपको थोड़ा भी आपने पढ़ा है तो आप यहाँ पे ये कर सकते हो आंसर। यूनिट नंबर 10 जो आपका हायर एजुकेशन सिस्टम से आता है, यहाँ हम लोग क्या पढ़ते हैं, institution of higher learning and education in ancient India. ठीक है, यहाँ हम लोग हायर एजुकेशन के बारे में पढ़ते हैं, इवोल्यूशन पढ़ते हैं कि कैसे एजुकेशन का कैसे इवोल्यूशन हुआ, हम लोग वो पढ़ते हैं। यहाँ पे कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल पढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, टेक्निकल, फिर स्किल बेस्ड आपका हो गया एजुकेशन, वैल्यू एजुकेशन क्या होता है, इन्वायरमेंटल एजुकेशन क्या होता है, पॉलिसीज, गवर्नेंस, एडमिनिस्ट्रेशन, ये सारे जो टॉपिक है ये हम हायर एजुकेशन में पढ़ते हैं। ठीक, हमने यहाँ देख लिया सिलेबस एक एक करके, एक एक यूनिट देखा कि 10 यूनिट्स क्या है और कौन से क्या कहाँ में क्या पढ़ना है। अब हमारे मन में ये भी आता है कि इससे थोड़ा सा हम क्वेश्चंस देख लें तो ईजी होगा समझने में। जैसे आप देख सकते हो कि हायर एजुकेशन से, तो इससे कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, तो हम लोग क्वेश्चन भी देखते हैं यहाँ पे। ठीक, ये आप देख सकते हो कि ये करंट का क्वेश्चन है नेट का, ठीक है, तो 2021 का है। आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन एग्जाम जो है ये आपका सीबीटी मोड में होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होगा कि आपका 2 पेपर है तो ये 3 घंटे का होता है, ये लगातार होता है। ठीक है, अब आप इसमें पेपर 1 में आपका 50 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन होते हैं जो 100 मार्क्स का होता है। आपका 3 घंटे का पेपर होगा, 3 घंटे में आप पेपर 1 आप आधे घंटे में कर लो और बाकी का टाइम अपने पेपर 2 में आप लगा सकते हो। ठीक, तो यहाँ पर इस तरह से एग्जाम होता है। आप देख सकते हो कि this paper consist of 50 marks, 50 questions होते हैं यहाँ पे, ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं और हर एक क्वेश्चन जो है आपका वो 2 मार्क्स का होता है। यानी आपका पेपर 1 का जो 50 क्वेश्चन है वो 100 मार्क्स का हो गया और पेपर 2 जो है वो आपका 200 मार्क्स का होता है, वहाँ 100 क्वेश्चन होते हैं। तो यहाँ हम लोग पेपर 1 देख रहे हैं। ठीक, यहाँ पे और सारे क्वेश्चंस आपके लिए कंपलसरी है, आपको सारा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना है। और हाँ, यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट, ये आपका निगेटिव मार्किंग नहीं होता, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। आपको अगर कोई क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है तो आप वहाँ पे रिस्क ले सकते हो। ठीक, और यहाँ पे आपको दे रहा है क्या कि your response to the item are to be indicated in the OMR sheet. आप अच्छे से OMR sheet तो होता नहीं, ये तो ऑनलाइन आपका एग्जाम है। तो हम क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका DI का क्वेश्चन, ये आपका हो गया मैथ्स का क्वेश्चन हो गया। ठीक है, आप देख सकते हो कैसे ये DI का कैसे पूछ रहा है, आपका एक दे दिया है और आपको क्वेश्चंस देखना है यहाँ पे कि क्या find out the average number of non qualified candidate in 2019। ठीक है, तो अब जब आप ये चार्ट पेपर पढ़ोगे फिर आप आंसर कर लोगे, तो इस तरह के आपके क्वेश्चंस रहते हैं। ठीक, हम लोग यहाँ देखते हैं कैसे, देखिए यहाँ पर आपका अगर देखें DI से तो 1 से 5, ठीक है, 5 क्वेश्चंस आपके हो गए। फिर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6 आपका क्या है। क्वेश्चन नंबर 6 है कि the characteristic of, The characteristic of non distribution curve, ठीक है, तो ये आपका रिसर्च एप्टीट्यूड से ये क्वेश्चन हो गया आपका। तो रिसर्च एप्टीट्यूड से आपका क्वेश्चन हो गया, तो आपका आंसर यहाँ बी होगा, बी सी डी। जब आप टॉपिक पढ़ोगे तब आप आंसर्स यहाँ देख पाओगे कि the characteristic of normal distribution curve क्या होता है। तो it is a well shaped होगा, ठीक है, does not show standard deviation, it means mode and median coincide at the centre of the distribution, ठीक। तो जब हमने ये टॉपिक पढ़ा तभी तो हम ये आंसर कर पा रहे हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिखा रही हूँ कि कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो ये क्वेश्चन आपका है रिसर्च एप्टीट्यूड से। हम लोग यहाँ हर एक क्वेश्चन को देख लेंगे, हर एक सेक्शन के। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं कि ये in India according to NITI Aayog SDG index 2020 which is the best performing state. देखिए ये आपका करंट से हो गया क्योंकि नीति आयोग जो है वो SDG index निकालता है, तो जब आप करंट भी देख सकते हो कि करंट से भी आपका क्वेश्चन है। तो ये आपका हो गया ये आपका एरिया जो हो गया ये हो गया आपका पीपल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट से ये क्वेश्चन हो गया आपका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं, ये क्या है, which of the following statement are true, ठीक है। तो यहाँ हम लोग क्या देख रहे हैं कि simplex data transmission in is in two direction only. तो आप देख सकते हो जब ट्रांसमिशन देख रहे हो आप डेटा का, तो ये ICT का ये एरिया आता है। तो ICT से क्वेश्चंस कैसे बनते हैं देख सकते हो आपको, है ना, आपको क्या करेगा कि ऐसे MCQ के फॉर्म में देगा, एक स्टेटमेंट के फॉर्म में, और इसमें से कौन कौन से आपके सही हैं वो आपको यहाँ पर आंसर चूज करना है। तो टॉपिक कैसे हमें पढ़ना है ये हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे क्वेश्चंस कैसे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, तो यहाँ आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर 9 आपका रिसर्च एप्टीट्यूड से। देखिए यहाँ दे रहा है कि टाइप ऑफ डिजाइन और कैरेक्टरिस्टिक, तो सोलोमन 4 ग्रुप डिजाइन, ठीक है, post test only control group design. तो आप देख सकते हो कि ये कौन सा आएगा, it is a cross sectional design. तो कैसे क्वेश्चंस आपके आते हैं रिसर्च एप्टीट्यूड से, ये आपका वो एरिया है। आप यहाँ पे मैच the following में फॉर्म में ये क्वेश्चंस आते हैं, तो आप देख रहे हो यहाँ पे देखते हैं कि स्टेटमेंट के फॉर्म में भी आता है ये क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 10, ठीक है, तो देख रहे कैसे ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है, the number of यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप देख सकते हो कैसे एरिया से क्वेश्चंस पूछे। क्वेश्चन नंबर 11 हम लोग देखते हैं, given below are two statement. देखिए यहाँ स्टेटमेंट के फॉर्म में दे रहा है, तो जब हम सिलेबस पढ़ते हैं तो हम यहाँ पर देखते हैं कि क्वेश्चंस कौन से टॉपिक से कैसे दे रहा है, क्योंकि जब हम पढ़ते हैं तो हम बस पढ़ लेते हैं और हमें पता नहीं होता। तो क्वेश्चंस देख के उसके बाद आप अपनी पढ़ने की स्ट्रैटेजी बनाओ। यहाँ पर डिस्कस करने का यही मतलब है इस क्वेश्चंस का। आप जितने भी क्वेश्चंस देख रहे हो देखो सारे स्टेटमेंट के फॉर्म में आएंगे। आपका कोई क्वेश्चन होगा जो आपका आपका ना डायरेक्ट ऐसे पूछा जाएगा ABCD, otherwise आपका स्टेटमेंट देगा, आपका सेक्शन देगा और आपको मैच the following करना है, आपको देखना है। देखिए जैसे स्वयं प्रभा हमने पढ़ा, स्वयं प्रभा आपके टॉपिक में था, तो स्वयं प्रभा क्या है, तो स्वयं प्रभा यहाँ पे GSAT 15 question क्या है, the satellite use for the transmission and telecast of Swayam Prabha is called. तो GSAT 15 से सैटेलाइट से है जो आपका यूज करता है, ठीक। तो आप देख रहे हो कि कैसे ये क्वेश्चन, तो आप क्या करो कि आप सिलेबस निकालो, एक एक टॉपिक उसका देखो और टॉपिक वाइज पढ़ना स्टार्ट करो। उससे क्या होगा कि जब आपके एग्जाम में क्या होगा कि आपके क्वेश्चंस आएंगे। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये है कि NTA जो है वो कभी भी कोई भी टॉपिक स्किप नहीं करता, वो हर एक टॉपिक से आपको क्वेश्चंस देता है। तो आप ये गलती बिल्कुल ही मत करना कि ये टॉपिक नहीं आ रहा है तो छोड़ दो, आप छोड़ रहे हो तो आप अपने मार्क्स को लूज़ कर रहे हो। तो आप ये देख लेना, ठीक है। आपको इसका PDF चाहिए तो आपको मिल जाएगा आपको टेलीग्राम पे। और हम लोगों ने इसका टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट कर रखा है, तो आपको टेस्ट सीरीज़ चाहिए तो आप हमारे ऐप पे जाके वहाँ पे आप टेस्ट ले सकते हो। और हम लोग इसके आगे अब हम लोग धीरे धीरे टॉपिक करके एक एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे और थोड़े हम लोग MCQ का भी प्रैक्टिस करेंगे। इसके अलावा आपके पास कोई भी क्वेश्चन है, किसी भी तरह कन्फ्यूजन है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Thank you.